राधे राधे जी आपका हमारे चैनल में बहुत स्वागत है तो कैसे हैं आप सब आज इस वीडियों में हम रवा एक आदिशी की व्रत कथा जानेंगे तो पूरी कथा को श्रद्धा पूर्वक सुनियेगा प्राचिन काल में मुच्चुकुद नाम का एक राजा था उसकी इंदर के साथ मितरता थी और साथी यम, कुबेर, वरुन और विभीशिन भी उसके मितर थे यह राजा बड़ा धर्मातमा विश्नु भक्तो न्याय के साथ राज करता था उस राजा की एक कन्या थी जिसका नाम चंदर भागा था उस कन्या का विभा चंदर सेन के पूतर शोबन के साथ हुआ था एक समय वे शोबन से सुराल आया उन्ही दिनों जल्दी ही पुन्य द्याइनी एक आदशी यानि की रमा एक आदशी भी आने वाली थी जब व्रत समी पाया तो चंदर भागा के मन में अत्यन सोच उत्पन हुई कि मेरे पती अत्यन दुर्बल है और मेरे पिता की आज्याती कठोर है दश्मी को राजा ने ढोल बजवा कर सारे राज्ये में एक घोशना करवा दी की एक आदशी को भोजन नहीं करना चाहिए ढो पुल की घोशना स्युनते ही शोभन को अत्यन चिंता हुई और अपनी पतनी से कहा कि हे प्रिये अब क्या करना चाहिए मैं किसी प्रकार की भूख सहन नहीं कर सकूँगा ऐसा उपाय बतलाओ जिससे मेरे प्रान बत सके अन्य था मेरे प्रान अवश्य चले जाएंगे चंदर भागा कहने लगी कि हे स्वामी मेरे पिता के राज में कादशी के दिन कोई भी भोजन नहीं करता हाथी घोडा उंट बिली गों आधी भी तरिन अन जल और आधी ग्रहन नहीं कर सकते फिर मनुश्य का तो कहना ही क्या है यदि आप भोजन करना चाहते हैं तो किसी द मैं वश्य व्रत करूंगा जो भागय में होगा वह देखा जाएगा इस प्रकार से विचार कर शोभन ने व्रत रख लिया और वह भूख वे प्यास से अत्यन पीडित होने लगा जब सूर्य नरायन अस्थ हो गए और रातरी को जागरन का समय आया तो जो वैश्नवो को अत थर्ष देने वाला था परंतु शोभन के लियत्यन दुखदाई हुआ प्राते काल होते शोभन के प्रान निकल गए तब राजा ने सुगंदित काश्ट्रे उसका धासंसकार करवाया परंतु चंदर भागा ने अपने पिता की आग्या से अपने शरीर को दग्द नहीं किय और शोभन की अंतेश्टी क्रिया के बाद अपने पिता के घर में ही रहने लगी। पर अपसराओं से युक सिंग आसन पर आरूड ऐसा सोभाग्यमान होता था, मानो दूसरा इंदर विराजमान हो। एक समय मुचुकुन नगर में रहने वाले एक सोमशर्मा नामक ब्रामन तीर्थ यात्रा करता हुआ, घूमता घूमता उधर जा निकला। उसने शोभन को पहचान करकी यह तो राजा का जमाई शोभन है, उसके निकट गया। शोभन भी उसे पहचान कर, अपने आसन से उठकर उसके पास आया, और प्रानादी करके कुशिल प्रशिन किया। ब्रामन ने कहा कि राजा मुचुकुंद और आपकी पत्नी कुशिल से है, नगर में भी सब प्रकार से कुशिल है, परन्तु हे राजन, हमें आश्चर्य हो रहा है। कि हे राजन, यह स्थिर क्यों नहीं है, और कैसे स्थिर हो सकता है, आप बताईए, फिर मैं अवश्य में वह उपाय करूंगा, मेरी इस बात को आप मिथ्या ने समझें, शोबन ने कहा कि मैंने इस वरत को श्रद्दा रहित होकर किया है, आंते यह सब कुछ अस्थिर है, य ब्रामन के वचन सुनकर, चंदरभागा बड़ी प्रसंता से ब्रामन से कहने लगी, कि हे ब्रामन, यह सब बातें आपके प्रतक्ष देखी हैं, या स्वपन की बाते कर रहे हैं, ब्रामन कहने लगा कि हे पुतरी, मैंने महावन में तुम्हारे पती को प्रत्यक्ष देखा ह साथ ही किसी से विजे ने हूँ ऐसा देवताओं के नगर के समान उनका नगर भी देखा है उन्होंने यह भी कहा कि यह अस्थिर है जिस प्रकार्वे स्थिर रह सके सो उपाय करना चाहिए चंदर भागा कहने लगी है विप्र तुम मुझे वहां ले चलो मुझे पती देव के दर्शिन के तिर्व लालसा है मैं अपने किये हुए पुन्य से उस नगर को स्थिर बना दूंगी अब ऐसा कारे कीजिए जिससे हमारा सयोग हो क्योंकि वियोगी को मिला देना महा पुन्य है सोम शर्म यह बास सुनकर चंदरभागा को लेकर मंद्राचल परवत के समीब वामदेव रिशी के आश्रम पर गया वामदेव जी ने सारी बास सुनकर वेद मंत्रों के उचारन से चंदरभागा का भिशेक कर दिया तब रिशी के मंतर के प्रभाव रेकादशी व्रत के चंदरभागा का शरीर दिव्य हो गया और वह दिव्य गती को प्राप्थ हुई इसके बाद बड़ी प्रसंता के साथ अपने पती के निकिट गई अपनी प्रिय पत्नी को आते देखकर शोभन अती प्रसं हुआ रुसे बुलाकर अपनी बाईं तरव बिठा लिया चंदरभागा कहने लगी कि हे प्राणनात आप मेरे पुन्य को ग्रहन कीजिए अपने पिता के घर जम मैं आठ वर्ष की थी तब से विधी पूर्व के कादशी के वरत को शर्धा पूर्वक करती आ रही हूँ इस पुन्य के प्रताप से आपका इहन अगर स्थिर हो जाएगा तता समस्त कर्मों से युक्त होकर प्रेले के अंतक रहेगा इस प्रकारचंदरभागा ने दिव्य अभूशनों और वस्तरों से सुज़च्जित होकर अपने पती के साथ आनंद पूर्वक रहने लगी हम आशा करते हैं कि हमारी ये वीडियो आपके लिए मददकार होगी तो हमारे चैनल को कृप्या सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के लिए नीचे लाल बटन को दबाएं और उसके बगल में बनी घंटी को भी जरूर दबाएं और अगर आपको हमारी वीडियो में कोई कमी महसूस होती है तो हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताएं धन्यवाद